इक उन्तार सत्नाम करता प्रुख निरभव निरवेर कालम उरत अजुनी सैधं गुर्परिसाद जप आद सचे जुगाद सचे है भी सचे नानिक होसी भी सचे सोचाए सोच ना होई जे सोची लखवार तुपै तुपना होई जे लाय रहां लिवतार बुखे आ बुखना उतरी जे बना पुरियां भार सहस्यान पां लखोए तो एक न चले नाल क्यों सचे आरा होई है क्यों कूड़े तुटे पाल हुकम रजाई चलना नानिक लिख्या नाल आद स्री गुर्णानक देवजी महराज दी आद बानी दा नाम जप है गुर्णानक देवजी महराज दी सारी विचार धारा जप दे आले द्वाले परकर्मा कर दी ईश्वर प्राप्ती दा मुक्षाधन गुरु बाबे ने जप ही दसेया जपो ता एको नामा आवर निराफल काम गुर्णानक देवजी महराज दी प्रथम बानी जप है आद काल तो भारत दे रिशी मुने जद भी कोई धारमक ग्रंत लिख देशन ता मंगला चरण लाजमी करन देशन मंगल दाइन करना भार्मिक लिखारियां दी दुनिया दिच एक मूल परम प्रावन गई अक्सर मंगल सुरस्ती ते गनेश दाही पीता जंदा से ऐसा ख्याल से के सिध्धी दाता गनेश है बुध्धी दाता सुरस्ती है मनुखदी मूल मंगावी ये दो ने सिध्ध और बुध्ध बुध्ध देट ब्रहमंड दा सारे ग्यान आजंद है पतारत दी बुख शरीर दी है ग्यान दी बुख मन्दी जमीर दी है ए चीज क्यों है, कित्छों है, एदा आर की है, एदा मद की है, एदा अंद की है, हर वस्तो नो जानन दी कि टीबर भुक मनुख देंदर मौझूद है, यह बहुद अग भुक है, मनुख सब कुछ प्रापत ही नहीं करना चांदा, बल्कि सब कुछ जानना भी चांदा है, उसनों त्रिप्ती मिल दी है, जद उसनों पूरन ताउरती जानकारी मिल जाए, उदे सवालां दा जवाब मिल जाए, तो आद काल तो मंगल गायन होंदे रहे, सुरस्ती रहे, गनेश दे, और एकलपना बड़ी परबल रूप देच धार्मक दुनिया दे चाही रहे, कि सि सिद्धी दाता गनेश है, बुद्धी दाता सुरस्ती है, सिल्सलावार धार्मक रहबरी पुरुशादी शंकला देच, साहिव श्री गुरुनारंक देवजी महराईदा आगमन होया, आपने उस परंपरा तो वक्ख होते, जो मंगल गायन कीता है, और करते दा करते दाने, अगर सिद्ध दे बुद्ध एक ईश्वर तो बिनावी, किसे हो तो प्रापत हो सकती है, तो ईश्वर दी पूजा दी कोई लोड ही नहीं रह जादी, उस दी प्रस्तिस दी कोई लोड ही नहीं रह जादी, क्योंकि मनुक दी मूल मंगा ही यही दो ने, सिद्ध और बुद् सिद्धी एक तो मिल दिये, बुद्ध एक तो मिल दिये, उद्फपती एक तो है, पालना एक तो है, नास एक तो है, जगत्धी मूल आक सापने हैë, और सारी उनेक्था उस एक दे चोंग पैदा हुदु साहिब श्रीक रुणानिक देव जी महाराज जद लिस्माद मंडल दिछ गए ने जद एक रूप होए ने ता आप दी रसना तो वाक भी एक निकले है एक उवनकार वो एक है और वो उवनकार है भाव उस्तों ही उत्पती हो रही है पालना हो रही है नास हो रही है वो वनकार इन शब्दांदा जोड़ है अकार उकार मकार उत्पती करनवाला पालना करनवाला नास करनवाला इस सारी किरिया एक तो हो रही है वो जो एक है वो वनकार है सहिव के निन वो सत है सदीवी है हमेश है और वो जो सत सरूप है वो हस्ती वाला है वो दा नाम है जैसे ऐसी कह देने है फलाने दा नाम बहुत वड़ा हो गया फलाने दा नाम आसमान दे चड़ गया मतलब है वोरी हस्ती बहुत हो गया वोड़ी समर्ता वद गई है वोड़ी ताकत वद गई है वो जो एक है जिस तोथपती पालना के नास हो रहे है वो शत्ज रूप है हस्ती वाला है नामने важно वो जिस भी हस्ती है वो फिर कृत नहीं है करता है और जो करता है ऐसा करता है कि अपने कृत देच पूर्या है वो केवल करता नहीं वो करता पुर्ख है कुमार ने घड़े बनाये कुमार अपने घर बेठ़ है घड़े किसे होर देचार नहीं है प्रमात्मा ऐसा करता नहीं है कि उदी कृत उस्तों बख हो गए नहीं उसने जो कुछ भी बनाया है अपनी बंतर देच बैठ़ गए है चैए हो शुरजऒी किरन है, चैए पुलांदी सुंदृता है, चैए बदलांदी गरघन है चैए साधर दिन लैराने, चैए कीडी है, चैए हाथ्य है जो भी उस दी कृत है, ब्रेमर्ण दे जर्रे जर्रे रिच्ट वो व्यापक है, पूरे आया, पुरक दे, अख्री अर्थ विया इने पुरी पुरी बसंता सा पुर्खा, जो पुरीयां-पुरीयां देची हमे आया ओया वो पुर्ख है, वो ऐसा करता पुर्ख है, जिदा स्वाव है की भै तो रैत, निरभाव, निरवैर, बड़े मूल क से दा वेर हिर्देच रखणा किसे दा भै हिर्देच रखणा किस तरह मनुख्लों नर्क्दिच जानादी लोडने जो भै ठील dh by मसवाय जीरे कि दख इना दुष्मन नहीं चंगा लगदा इस दोष्मन इनूहितिám बरने कीता है डुश्मन नहीं चम्णा प्रद्शमीनुंफी बारकट हुआ जिक दुश्मन भैड़ा है अफिर दुश्मन 예भी बैढ़ है और उसी करता पुर्ठ है भैत लो्या ऊवना उन्झे भी सुनों टुनाlog है किस्तों वड़ा है और बन कोई नहीं हुआ है है वड़ेदा होंगा है वैर शरीका नाल होंगा है कि ससको आप उसना कोई माजि नहीं उसना कोई मुशथ बिलन भूत काल ते भवश्दी संभावना प्रमातमा नाल नहीं जोड़ी जा सकती। वो खुद तिन कालां दे अंदर नहीं है, तैकाल गर्सी है, इस वास्ति सद्गुरु ने कह देता है, अकाल समय तो परे, जो समय देविच नहीं है, समय नो देखन वाला है, जिस तो समा पैदा होना है, जो समय देविच नहीं है, और उन्ज भी परम अनंद दी दुनिया दे समा कोई मैंनें नहीं रख् bikin amunukh द्ुख दिजर समा वतीत नहींदा समा बड़्डा ऋजान दिय्मकाल वड़्डा ओजंदै किसीफिशी रेच और अनंद रेचे मस्तीरा मनुख क्योप ऩचल्ठPS अजदा दिन ते इंज लंग गया, जिमें एक पल लंग है, अजदी राट ते इंज लंग गई, जिमें एक घड़ी लंगी है, और मनुक दुख देचे, बीचे नी देचे, विपतार देचे, कै उठदा है, अजदी राट ते पहाड बन गई, अबूरी नहीं होंदी। आज दा दिन ते एक युग बन गया है, लंग दाई नहीं, दुख है, चाहे संसारिक होगे, चाहे अध्यात्मक होगे, समा लंबा हो जाना है, सहे गुर्वरजिन देव जी महराई दा ऐसा फ्रमान है, चार पहर, चो जुगे समाने, रैन भई, तब अन्त न जाने, ए प्रभ तेरे चोड़ेदा दुख है, वो भी दिन दे चार पैर, मनों चार युग हो गएने, लंग देए नहीं, ते रात कितनी लंबी है, ते कतन तो भी पर है, ते केहन तो भी पर है, प्रमातma अनुर्वर्याथ सरूप है, उत्छे समा ी नहीं है, उत्हे दिन रावती नहीं है बगत कभीर केन ने, दिन सुरैन नहीं, बेद नहीं सास्तर, तहाँ बसे निरंकारा, कहत कभीर नर्तिसे ध्यावो, बावरिया, संसारा, उते समानी है, क्योंके समेदा बोध सूरज ते चंदरमा करके होंदा, जद चंदरमा दिखाई देवे, रात है, जद सूरज दिखाई दिन है, दिन ओते रात दा बोध आरें करके सूरज करके है, दिन सूएन नहीं, दिन रात उठेनी, ने, समाखोगे, अक्ाल, तो केवल सी वर्तमान ही, प्रमातमान दे सग्रेया, माजी मुस्तक्भिल ने, कैसे दिखाई है, प्रमातमा है, सो है, तो सत्गुर केन यें, तो समय तो पर है तो किदरे ऐसा ही ना समझ लेया जाए वो एक कल्पना है तो सद्गुल केने नहीं मूरत मूरतिमाद है उदी होंद है उदा वजूद है पर वजूद तो किदरे ऐसा ख्याल ना बन जाए कि वाकई वो घड़या गया बनाया गया या जनमाया गया तो एकदम सद्गुरकेणिने अजनम नहीं। उद्धा जनम नहीं है। उन्नों किसे बनाया नहीं है। उद्धी मूरते कृत्त नहीं है। वो अजनम देच नहीं। मूर्तिमान जरूर है पर अजनम है जनम देच नहीं फिर उस दी हस्ती किस्त्रा है तो सद्गुर के निन सै भंग वो अपने आपतों आप ही प्रताशमान है आपी ने आप साजयो आपी ने रिच्छे ना दूई कुद्रत साजय कर आसन डिटो चाओ उन्हें अपनी साजना आ उन्हें अपना फैलाव विस्तार आप की था और आप ही अपने आपनों सर्ख लेंदा है जब विच्छ करा करता अरा जब आकरतَ करता हों कब हों तुम मैं मिलते देह, धर सथ हों सै भंग व अपने आपतों już आप ही प्रकास मान है एसा जिणा परीपूरण प्रमात्मा है गुर्म, वो रोशनी है, वो चान्जना है, वो ग्यान है, ग्यान दाता है, गुरु है, ऐसा जो प्रमात्मा है, जो गुरु है, आधी गुरु केवल प्रमात्मा है, और कोई गुरु नहीं, आध अंद, एक है अवतारा, सोई गुरु समझेो हमारा, अप्रम परपार ब्रम, परमेसर नावनिक गुर में लेया, सोई जियो, कीडे मकोड़या नुभी, जीवन चरया दा ग्यान परी पूरन प्रमात्मा ने दे रखे, बच्चेयां दी पैदाइशने में हों दिये, इना दी पालना के में करी दिये, पंचिया नुपता है, चो पाए जानवर नुपता है, किसे स्कूल दे चो पढ़न नहीं जांदे, कोई किताबा उना नहीं पढ़िया, कोई ग्यान उना नहीं देंदा, लेकने सारे दा सारा बोध उना देंदर मौरूद है, इतनों सपष्ट हो गई, कि सारे जीवन दा प्रेर्म दायक है केवल प्रमात्मा, ग्यान दायक केवल प्रेश्वर है, जितने सुंदर गोंसले कई दफा पंची बना लेने हैं, कोई मुनकिस धंग दी सोनी बनतर नहीं बना सकता, तो ग्यान है, तो एस सारे दा सारा ग्यान देंदे वाला प्रमात्म है तो ही प्रमात्मा गुरू है, आप कहनें गुरू, और ओ जो गुरू है, पर साथ दया दी मूर्ती है, दयालू है, पिरपालू है, दया दा घर है एक जबजी सावदा मंगल है, एक गुरुगन सावजी महराईदा मंगल है अगे शवद है जप, जप बाणी दा नाम है गुरुगन साब जी महराई दिछ जितनियां बाणियां आयाने बकैदा उना दे नामने सुकमन्नी, रहरास, सोहिला और इसे तरीके नल चौबोले, फुने चंद, भटां दे सोईए सहिस्कृती सलोक, इत्यादत, वारा, वकवक, बकैदा बाणियां दे नामने तो सबतों प्रथम पेड़ी जड़ी बानी है, इत्याद नाम है जब जब साब रेच, दो सलोक ने अठत्ती पौडियन है पहला सलोक उपकर्म है, अखीरला सलोक उपसंगार है प्रथम सलोक आद सच, जवाद सच, हैबी सच, नानिक होशी भी सच अखीरला सलोक, उपसंगार, पौन गुरू, पाने किता, माता, धर्त महत दो सलोक कांदे विचकार अठथती पौडियाने और एठथती पौडियान परमातमा तक पहुंचनगा एक वसीला साहिब गुरुनानिक देवजी महराज ने जगतनों बख्षिश कीता है पहले सलोक देच, आप फरमानी करदेने, चुँके बानी दा नाम है जप तो जप किस दा करना है? एदर स्देने, किस दा जप करना है? आद सचे, जुगाद सचे, है भी सचे, नामिक होसी भी सच, आद सच जो अनादी है जिदा आद लबया नहीं जा सकदा और उस वकत भी एक आइम दाइम सी, अजे जुगादा अरंब नहीं होया सी उस वकत भी सच मवजूद सी, होन भी है और अगाण भी एही सच होएगा सरेवी है, हमेशा है, इसे रइज़ात करना है इसे सत्त तक पहुंचन वास्ते उस आध सच तक पहुंचन वास्ते जगत देच वकवक साधन जुटाए गए जैसे धन कमान दे कई तरीके ने धर्म कमान दे भी कई तरीके ने जैसे भुख मिटाण वास्ते कई प्रकारदा भोजन है सड़े देश देच तरह तरन दे अन खादे जन्दे ने महराश्त्र दे लोग जवारी खाके गुजारा कर लें देने कोई बाजरा खांदा है कोई कणक खाके अपने उपजीव का चलांदा है और ऐसे प्रांत ने जिन भाखवाक हो सकता है भजन दे तरिके भखवाक हो सकते ने धर्म दी धर्ना ।वricht भोजन ना मिले तो start पूरीच मनुक अपवित्र ते गल्द भोजन भी कर लेंदा है या अग्यानवा सोके कर लेंदा है। स्वच्छ पाणी पीन नू ना मिले और बंदा बहुत त्रिखा वन्त होए तो मजबूरन पे गंदला जलबी पी लेंदा है। इसी तरीके दिनाल जो कुछ साधन जगद देच परचलत सन ति जड़े साधन प्रमात्मा तक पुचान देच असमत सन जगद गुरुबाबे ने उनादी चर्चा की ती है। और इस परफम पौडी देच एवी दसे है कि परमात्मा तक पौँचन तक सबतों बड़ी रस्ते दिच बाधा की है। ओ, इसी पौडी दिच दसे है। कि क्यो सच्यारा होई ये, क्यो कूडे तुटे बाल। परमात्मा की ये सच, बाधा की ये कूड। प्रमातमा की ये सत्त और ईश्वर तक पॉंचन वस्ते रस्ते दिछ बाधा कीये जूट असत्त सिर्फ मनुख ने असत्त दी दिवारपों तोडनी हैं सत्त तक अपने आप पहुँच जाएगा सिर्फ मनुख ने कूर नू छड़ना है, साचती प्राप्ती अपने आप हो जाएगे सिर्फ मनुख ने अपने हथांचों कंद करते कौडियानू सुटना है, भीरे रतन अपने आप प्रापत हो जानगे छोड़न दी हिम्मद चाहिए तो इसत एक उड़ एक दिवार है, इस दिवार नू तोड़न दे जो जो उपराले कीते गए जग्द गुर बाबा उना दा जिकर कर देने क्योंकि मन नों जड़ी मेल चड़ी है, वो कूड़ दिए, रस्ते दिवार है ये कूड़ दिए तो इक तरीका ये अपनाया गया सड़े देश दिच कि तीर थांदा इश्नान करेगे और इश्नान कर देया जूट दी कंद धै जाएगी, इश्नान कर देया कूड़ी मेल उत्र जाएगी, सच दी प्राप्ती हो जाएगी साहिब श्री गुरानिक देवजी महाराज कल जुगदे महान रहबरी पुरुष इस साधन नाल सैमत नहीं आपदा फ्रमान है कि सोचे सोच ना हो वई, जे सोची लखवार सोच शवद संस्कृत दाय एदि अर्थने पवितरता इश्नान, सोच करे दिन सर रात मन की महल न तर्ण दे जाएगी सोच करन दे नाल, इश्नान करन दे नाल, मन सुचा नहीं हो दा, इश्नान करन दे नाल, कूर्दी महल उतर दी में बलके भगत करीर ते थे तक केंदेने, जल के मजन जेगत होवे, नितनित मेंड़क नावे, तैसे मेंड़क, तैसे ओनर, फिर फिर जोनी आवे आप होर एक वाक दिछ फर्मान कर दिन कबीर गंगा तीर जो घर करे पिले निर्मल नीर बिन हर भजन नमक्त होए इन कैर हमें कबीर आप दे बीच गनामत ब्रंथ डिच एक बड़ा सुन्दर चंड एप कहा कि दने गंग नहाए जो नर तरहें मेंडर के उन तरहें जिनके गंगा में घर है संख बजाए जो नर तरहें गधे के उन तरहें जिनके संख जैसे सुर है जट बढ़ाये जो नरतर हैं मोर के उनातर हैं जिनके लंबे लंबे पर हैं कहत कबीर सुनोरे संतो वही नरतर हैं जिनके हिर्दे में हर है इस तुरह दे महावपुरुष परंप्रावादी नहीं होंदे, सत्वादी होंदे सत्वादी यांदा ते परंप्रावादी यांदा हमेशा घोल ले सत्वादी भी दो तरह दे रहे ने, सच जान ले है, कहना नहीं विक्यों नहीं कहना, तूंकि कवांगे तो जगद विरोत्ता दिश खड़ा होएगा, आखांगे संसार स्यमत नहीं होएगा, दूसरे सतवधियों ने सच जाने आएं, सच पहना भी है, ताकि जगद दी जोली के पैसे के, सोच आए, सोच ना होवई, जे सोची लखवावर, इस तरह दा इशनावन एक दफा नहीं, जे लखा दफा भी कीता जाए, तांवी पवित्रता नसीब नहीं होएगी, तांवी कूर दी पाल नहीं टुप़ेगी, और अक्सरते ऐसा देख्या गया है, कि दुनिया दे बहुत वड़े वड़े ठग, तीर्थांदी कंडे ही मिल देर, बनारस सड़े देश दा मुख तीरत, सवत्म वड़ा तीरत, लेकन हरानगी दी गल इस देश दिश ठग भी, बनारस दे मुशूर में, कबीर जैसे संतनु भी कहना पया, कि हरके संतना आखी है, बनारस के ठग, तो इ पानी का रोगान उपटन देश समरत होए, पानी इस तरह देवतावी है, प्रभूदी के जित्ती होई शक्ती है, लेकने समझ ले आ जाए कि जल देश नान कर नाल ही प्रभूदी प्राप्ती है, तो साहिव गुरुनानिक देवजी महराज इस नाल सहमत ने, इस वास्ते ग तो नाल समबंध होए, भजन नाल समबंध होए, उसतरा देव पानी इस नान Sunny वक्ती पाउरते कुछ सोक्ष, शांती तेदेश सगदाई, केड़ह पानी जड़ा पानी बानी नाल जुड़े होए जड़ा पानी जप तप भजन नाल जुड़े होए and पल केवल पानी देश प्रभु प्राप्ति दा वसीला समझ लेना जगद गुरु बाबा केंदेने सोच ए सोच ना हो वई जे सोची लखवार। दूसरा तरीका पे अपनाया सड़ेश देरी शीमुनियाने के बोलन दे नाल मनुक दी बहुती शक्ती नश्टो जांदी। बोल दे नाएं मनुक दा मन बहुत तक खिंड़ दा है। बोल दे नाएं कुछ वार्च असात पर निकल जांदेने। बोल दे आएं कुछ बोला नाल किसी दा दिल तुट बैंदे है। तो की करिए, बोलिए इमान, खामोश रहना है, चोप परहना है, दरसल इंदरा हर प्रभू दी दित्ती होई महान देना है, उदी दित्ती होई एक महान कला है, और उस दी दित्ती होई एक महान शक्त है, चाहिदा ते एह है, इस दा सही उपयोग करिए, जैसे जीवन उसमें स अभेधांदा घलत इस्तमाल नहीं करना आख बोलन फख ओनों happen again सही करना है कनलना तहीं करना थी गल्त वर्तों नहीं करना है सही करना है लेकिन कुछ ऐसे भगोरे सम्हें जना नो अपनी जबान दिते भरोस्यांड ने सी उन्हाने धारना फ़े बना लिए चुपई रेने हैं के बोलन नाल शक्टी नस्टमा दिये बोलन नाल घल्त बोलिया जाना और बोलन दी बहुत ही जी किधरे वादी पैजा है तो फिर खामोश करना भी बड़ा ओखा हो जाणा ता इस छीक है कि बहुत बोलन दे नाल मन खिंड़ा है घल्ट बोलन दे नाल मन खिंड़ा है एक निदा ए मतलब भी नहीं कि ना बोलन नाल कोई मन जुड़ जानदा है पोईतर हो जानदा है बोलिया है ना कि कूर्डी गरी कंद है एक तुड़ जान दिये ऐसा नहीं है यत ठीक है कि जैसे शेक्साइभी साब दो होगा थखना है कि जवैमुश्क बैतरज यक तोदय गिल कम अवाज हरगिज नभी नभी नी खजल उकें दो आ काट बोलन वाला ते सोच के बोलन वाला करी भज़ल खवार नहीं होंगा करी दुछी नहीं होंगा जवे मुश्क बैतरस यक तोदाइगिल बहुत इंतिवात आपके इन्देने ऐ बंदे तुम मुँदे चों पूरे दा पूरा मिटी दा तोदा कड़ें मिटीरा टेर कड़ें उस नालूं बैतर है कि जवे दाने जितनी एक निकीरें गल आख पर होवे मुश्क पपूर वनगी उदे जमहक होगे है उदे सुगंदी होगे फिर एक थांटे आप ऐसा भी केंदेने हैं कि मैं देखां एक बंदा सुजाखा है ते चल रहे है ति मैं हो इसनों रस्ता दिखावाँ ऐसा मेरा बोलना उत्थे आजाई होगेगा व्यर्थ होगेगा वगर बीनम के नाबीन आउचा अस्त अगर खामोश बशन नशीनम गुना अस्त जि मैं देखां के एक नाबीन बंदा है अंधा बंदा है और उदे गुचा है खू है अगर खामोश बन नशीनम गुना अस्त जि मैं उत्थे वी चुपरे गया ते गुन एए मेरा बोलना यहिरा लगा तो इती ठीप ई कट बोलना लंग लेथ नहीं बोलना यह उस्वैस्वत बीलकुल ही यह इस वस्ति शृत बूर्द कहूं नहीं कि ठुप नंउहां लेवतार रहां जंद अंदर ते कलपना चल रही है साइब गोविन सिंजी महराई दवाक नावे दादर मोन सो बेचें बानरस बंदर बास बनारी अगर मोन धारन करना लही प्रबूदी प्राप्ती होए तो जितने ब्रिक्ष ने जितनी बनस्पती है जिदे अंदर जीवन मौजूद है लेकिन तम समकोडे भी मोनीन है सबनु प्रभू मिलना चाहिए थै सबनु प्रमातमा मिलना चाहिए नहीं साहिवके ने चुपरेण दे नाल मन चुपनें करदा चुपरेण दे नाल जूटधी कंद ने दोटधी तीसरी विचार दहरा जो सड़े देश देच बहुत वड़े पदरते पनकी। इसनों जणम दितरों वाम याग एने। इना दी विचार धर्वाज़ शत एसे के मन जो कुछ MigdacheOM, रज करें। जो सुनननों मंग रहे, जो सपर्शकरनों मंग रहे, जो सुंगरनों मंग रहे, गर्ष के इंद्रियां ता जो रस मन मंग रहे, रज के देओ, कि इतना देओ, कि मन रज जावे, कि जद मन रजेगा, ताही रब दी तरफ मुड़ेगा, जद मन रजेगा, ताही प्रमात्मा द अनेकाँ पुरियां दे पदारत, पंडादी तरह बन के वी जे मनुखनों दे दिते जान, तावी मन दी बुखने मिटते, मन ते कदी रजदाई ने, संसार दिच ऐसा है ये ने कुछ, जिस्तों मन नो त्रिपती नसीब हो सके, जगर्देच ऐसा कुछ भी नहीं, जे दिन आल पुझे जान लगे, पागपुझे जान लगे, जिना दे चिन्म, अजवी भारत दे मंदरां दिच मौझे उधने थाँ थाँ थे, दुराचार दे अड़े, जद मंदर बने, और पिछोकड विचार धारा एकम कर रही सी, मनन नू रजान, जो खान नू मंदे देओ, जो भो आशना दे अड़े बन गए, दुराचार दे अड़े बन गए, और आज भी जद इस तरह दे अस्थान दे खन्न मिल देने, और पुराणी विचार धारा पणन मिल दिए, तो अफसोचनाल कहना पेंदा कि कितना गल्त सोचे आ गया, कि मन जद रजेगा, ते फिर बंद भी क बनना पुरियां भार, सैगन रुपी बुख न उतरे, जान देखां ता बुख, ना निक सचे नाम बिन किसे नद थी, अकीतत, सचाई, कि मनुक दे अंदर बुख धन दी है, प्यास रूप दी है, ना रूप दी प्यास मिठ दी है, ना धन दी बुख मिठ दी है, जिस तरह श्रीर जिन्दा है भोजन करके पाणी करके केवल पाणी दे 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 ये ते भोजन ना दे ये दर नहीं बनेगी केवल पोजन दे दे ये पाणी ना दे ये तामी श्रीर दे तल ते ब्याकुलता बनी रहेगी एक प्यासा बंदा होए त्रिखा बंदा होए रोम रोब उस दात प्रापत करना ही चांद है। प्यास रूपधी है बेखना ही चांदा है रजदाई और बुक है धनदी है प्रापत करना ही चांदा है और होर प्रापत करना चांदा है सैस ख़टे लख को उठधावे तुरिप्त नावे माया पाचे पावर त्रिप्ती नसीव नहीं हो दी, जिस्तरा देखन देचाया है, के तन दी त्रिप्ती बहुत शेती हो सकती है, दो रूटिया नाल नहीं होई, थी चार रूटिया नाल बुक मिठ गई, एक गलास पाणी नाल प्यास नहीं मिठी, तो दो गलास नाल मिठ गई, फी जो धन दी ब बुख बनी ने दिए और मुनुफ मर जान रहा है इसे रूप दी प्यास देच इसे धन दी बुख देच तो साइब केंद में रुपी बुख न उतरे जान देखां तां बुख तू सुन्दृतानों वेख रूपनों वेख जितना वेखेंगा उतनी प्यास वद देगे तू मन रज्जेगा फिर प्रभूदी प्रस्टिश करांगे साइब केंद ने इती सोचना ही गलत है बुखे आ बुखे ना उतरी जे बनना पुरिया भार अनेका पुरियां दे पदारत है पंडा दियां पंडा धेरां दे धेर जे दे रहे तांवी बुखे मन दी बुख नहीं मन बुखे दा बुखा रेंदा कुछ पजीन लोगाने एक होल साधना नुजनम दिता तो एदे नाल पूर दी मैल उतर सकती है एदे नल जूटती कंद तुट सकती है सच दी प्राप्ती हो सकती ओ की से मनुख विद्वान बने आलम बने दार्शनिक बने विचारिक बने जै वैसे जैसे यह जीन बिचारिक बने गार्शनिक बने गाफ फिलॉस्कर बनेगा पड़ा रिखा होगेगा आलम बने गा वैसे वैसे यही गूर दी कंद तूटेगे वैसे मन देतों जूटती मेल उतरेगे देखन दिछ आया है कि ए साधना भी कुछ सफ़ल नहीं होई ते ज आज़ोग केंदेने हम जानते थे कि इलम से कुछ जानेंगे पर जाना तो ये जाना कि ना जाना कुछ भी कुछ भी नहीं जाने ए थिन्दा प्रसिद संथ सुक्रावत अपनी एक लिखत दिछेंड है कि जद मैं बच्चा सी तो बच्चेयां दिछ बैठके मैं दावा करदा स मैं सब कुछ जानना सब कुछ जानना जद मैं जवान होया ता मैंनू केना प्या कुछ ऐसा भी है जो मैं नहीं जानना मैंनू नहीं पता और कहींगा है आज मैं बुढ़ा हो के दावे नाल कहिना कि मैं कुछ भी नहीं जानना था मैंनू कोई बोध नहीं मैंनू कक्र भी न विख स्थाइए यूदैंसरा है अरे इसा ऄंडन देशाए जिटने साधम अजे जुटबाएंखने पहले नहीं से अज जितने सकूल नहीं जक्तने पॉलज नहीं अज जितने झाल रिγάति है कि की sound कि एज़िके कि हैं कि 100, 200 साल पिछे चले जाई दो अन पर स्यानियां देता बहुत जयदा से अजो के समय दिश्ट पड़े लिखे मूर का दी तादा बहुत जयदा है तो मूर किसनों पेंदेने जग्ध गुरु बाबा केंदेने पड़ेया मूरख आखिये जित लब अंकार जिस प्राई नाल अंकार वर गया लोब वर गया द्रिश्णा वर गया जानकारी नाली हंकार वद गया है। जाने हैं जानकारी नाली ही लोग वद गया है। और आज समझी दुनिया रिच बड़े बड़े दुराचार दे अड़े जानकार लोग चला रहे ने। पड़े लिखे लोग चला रहे ने। क्योंकि बहुत बड़ी पड़ाई होवे, बह लब लो आंकार तो जानना कुछ हो रहे है पावना कुछ हो रहे है एक भुलो गई सड़ी देश दे अजीम चिंतकां को लो जिनाने कह दे था जानना ही इलम दी प्राफ्ती ही ज्यान दी प्राफ्ती ही प्रमात्मा दी प्राफ्ती है होया कि चारवेद कंट हो गए लेकिन रा लगते हैं शेक्षादी नुठी कहना पर कि अगर मनुख पड़े हैं ते उन्हों अमल दिच नहीं ले आया ता ओ बंदा उस मेरे खोते दी तरह हैं जो मेरियां सारियां किताबां चुक के मेरे नाल चलता है इलम चंदा के बेश तरफानी गर अमल दस्तो नेस्त ना दानी ना मुखक बवद ना दानशमंद चार पाई बरोये किताबे चंद एक बैल देते एक खोते देते जे गंतांदा अमबार लद रही है वो कोई पंडित हो जान्द है फरक सिर्फ इतना है कि एक गंतांदा भार ख बहार अपने सिर्वते चुखलें कौण रसे के जानना हो रहे आवना हो रहे है इलम र्स्ते द द द Capital चाहिए वेख लेगे लेकान ऐसा देखने चाहिए कि मनुख ने किदरों दीवा जुटाया कि टेल कठा कीता है कि दिवा निए अग धूलिए दीवा रोशन कीता और जैसे रोशन कीता आपने आखएं बंद कर लिए दस-पंद्रा साल ग्यान प्रापती देच ला देते कि जद ग्यान प्रापत होया उन्हों जिन्गी देच कदी वर्त है यह नहीं कदी वर्तों कदी जीवन देच कीती नहीं दीवा जलान देच समा बरवाद किया अगर मनुख ने अपनी अखा बंद कर लें इलम ओ बरवाद चला गया, सिखी होई ओ सारी विद्या व्यत चली गई अगर जीवन देच परुबकार दा जन्म नहीं होया साहिब उनानक देवजी महराई देवाग विद्या विचारी तां परुबकारी विद्या दी विचार उसने तांई कीती है जी उस दे अंदरों परुबकार दा जन्म होया होई उस दे अंदरों नेकिया दा जन्म होया होई उस दे अंदरों कोमलता दा जन्म होया होई विद्या प्रापत करके कठोर हो गया विद्या प्रापत करके मुजरम हो गया तरह तरह दे जुर्म इस तो नाजर हो गए ने, तो नहीं, इते पड़ा लिखा मुरखा, इते पड़ेया मुरखा आखिये, जित लब, लोब, अंकार, तो इल्म दे नाल, ग्यान दे नाल भी, मन दे जमियोई जो जूट दी मेल है, ते नहीं धुल दी, विचारे जो कूर दी कंद है, यह नहीं ठुपती, इस वास्ते जगद गुरु बाबा कहें देने, ते सह स्यान पां लख होए, ता एक ना चले ना, स्यान प इलम ग्यान एक तरह दा नहीं, हजारां तरह दा ही क्यों ना मनुख प्रापत कर लए, ता भी ग्यान दी एक गल्वी अग्ये नहीं चल बूले भाले अनपड़ दो बनुकते आपस देच बहुत चीती सैमत हो जाएंदेने, पर पड़े लिखें आपस देच सैमत होना भी बहुत अख़ा हो जाएंदा है, तकरार बाजनम हो जाएंदा है, विचार तकरार नो जनम दे देने, तो सह स्यान पां लख होए, ता एक ना चले ना, अगर सयान पते नाल भी प्रामाथमा दी प्राप्ती हो जाया, तो फिर प्रमातमा जोटा है, सयान पावढ़ी है, अगर ज्ञान भी इस वडिक्ष नहीं है, फिर इलम ही सब कुछ है, एसस वास्ते साहिब कहने इने, इलम प्रापर्ट करना ते बहुत पर दीवाय स्वास्ते जलाना है कि रस्ते ते चल सकीए और आमनाल जक्स चल सकीए प्रभू तक पहुंच सकीए ग्यान ते स्वास्ते प्रापत करना है कि जीवन दिच कुछ को मिलता दा जनम होए परुगतार दा जनम होए सदाचार दा जनम होए ते मनुख चले भजन कर दे निर्मान नहीं। आजोकी विद्धियाने मनुखनु लोभीते बणायां संतोखी नहीं। ए बिद्धिया कोई विद्धियाने जो रस्ते धा पत्थर बनगाय— åh, siyaaata, ktavas. सत्यवर्धिये नवहाँ बोट्र, से लुहा कंचन रिन्ड होइ कैसे जो पारस नयपर से क्या पढ़िए क्या गुनिये क्या बेर पूरा ना सुनिये पढ़ेमि पढ़े सुनें क्या होई जो सेहध नव भबंगार्या uncomfortable क्या सो पिजु जगदिच परचलत साधन सन इनानल सैंटी नहीं प्रगटाई इश्नान करनाल मनने प्रपितर होंदा चुप रैंडे नाल मनने चुप होंदा जगद दे सारे पदार्थां दी प्रापती भी हो जाया तामी मन दी बुक नहीं उतर दी ति जगद दा सारा इलम कठा कर कि आजाया तामी अध्यात्मक स्यानक तापत नहीं होंदी कूरती मेल नहीं दुदी जूट दी नहीं तुप दी तब फिर उन्ट स्वाल पेडा होंदा है क्यो सचरा स्चरा हो यह क्यों कूड़े तुट रपाल किमे सचर बनीने तिक्व जूट दी रप्र प्रशन साधना नालते गलबन दी ने, तो klikِّ कुट लिए क्यों सरचयार होई गए किव कूड़ा तुटए पाल किमें सचयार बनी किमें सत्वादी बनी किमें सस्ञते धार्मी बढ़िए किमें सतनों अपने अंद्रों जन्म देश सकीए ते किस तरा जूठ दी कंद नू तोड़न देश समरत हो सकीए किमें कूड़ दी मैल नू उतारिए इस प्रशंदा उत्तर जग्द गुर बाबा इस पंक्ती दिश्चें दिन चुक्म रजाई चलना नान के लिखे आ नाल हुकम दी रजा देच चलना हुकम दी पसंता देच चलना हुकम नो मन के राजि होना भानेनो सिरमस्त दे रख के चलना बस इस पनाल ही कूड़ी कंद तुटे धिये उ नौ मन खिंडेगा, शक्ती घर्थ जाएगी, गल्त लेखेंगा, रोगी होनेगा, गल्त सोचेंगा, मन करके रोगी होनेगा, गल्त करेगा, उसे विकर छोकरां खावेंगा, एह हुकम तेरे नाल लिखिया है, इस हुकम नो पढ़नडी कोशिश कर, सेमर गोबिंद मान तान धोर ल बुलने आ, व्यापन सब्वे रोग, एह हुकम तेरे नाल लिखिया है, एह हुकम कितना का बड़्डा है, इस हुकम देश की कुछ होए है, अगली पाड़ी रेख, सद्गुल देवजी महराद, विस्ताब से वर्मन कर गए लेख,